नमस्कार दोस्तों, साहित्य समाधान के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज का सत्र बहुत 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 महत्वपूर्ण और रोचक होने वाला है, क्योंकि आज हम प्रयोगवाद के सूत्रधार, प्रयोगवाद के जनक सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की एक बहुत ही महत्वपूर्ण कविता असाध्य वीणा पर बात करने वाले हैं। असाध्य वीणा पूर एक लंबी कविता है, उसे पूरा पढ़ना एक सत्र में संभव नहीं, इसलिए केवल उसकी विषय वस्तु पर बात करते हुए कुछ एक चुनिंदा पांच छह अंश जो बहुत महत्वपूर्ण है उनको समझते हुए हम प्रश्नों पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। और हाँ, एक बात और मैं आपके ध्यान में डाल दूं कि इस सत्र में हम अज्ञेय के जीवन परिचय पर बात नहीं करेंगे, उसका एक स्वतंत्र वीडियो हम अपलोड करेंगे, क्योंकि अज्ञेय पर, असाध्य वीणा पर विशेष तौर से इतना कुछ है कहने और, और समझाने के लिए कि एक सत्र में जीवन परिचय और असाध्य वीणा को समेटना नामुमकिन है। इसलिए हम केवल उन एक महत्वपूर्ण तथ्यों पर बात करेंगे जो अज्ञेय के विषय में हमें असाध्य वीणा पढ़ने से पहले जानने चाहिए। तो चलिए, सबसे पहली बात जो हम हमें जाननी चाहिए कि वे प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं। 1943 में आपने तार सप्तक का प्रकाशन किया और यहीं से हिंदी साहित्य जगत में सप्तक परंपरा की शुरुआत हुई और यही वर्ष 1943 का वर्ष प्रयोगवाद के प्रवर्तन का वर्ष माना जाता है, यानी तार सप्तक से प्रयोगवाद की उत्पत्ति, प्रयोगवाद का उद्भव माना जाता है। सप्तकों के संकलन, चार सप्तक आपने प्रकाशित किए, संकलित किए, जिनमें अपने समय के चुनिंदा कवियों की महत्वपूर्ण कविताओं को संकलित किया गया था। पहला है तार सप्तक, फिर दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक और चौथा सप्तक। साहित्य अकादमी पुरस्कार से आप सम्मानित हुए और खास तौर से आपकी कृति आंगन के पार द्वार 1964 में इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। आपको अपनी कृति 19 कितनी नावों में कितनी बार पर 1978 में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। आपने बहुत सारे पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया, जिनमें से सैनिक, विशाल भारत, प्रतीक और दिनमान आदि पत्रिकाएं विशेष तौर पर महत्वपूर्ण है। अब बात आती है जो उस कविता की, उसे एक महत्वपूर्ण कविता की जिस पर हम बात करने वाले हैं, और उस कविता का नाम है असाध्य वीणा। ये कविता दोस्तों जापान में रहे थे उन्नीस सौ सत्तावन और अट्ठावन में अज्ञेय, और उसके बाद 1961 में आपने इस कविता की रचना की और ये 321 पंक्तियों की एक लंबी कविता है। यानी यदि प्रश्न पूछा जाए कि असाध्य वीणा का काव्य रूप का क्या है, तो आपको कहना है लंबी कविता, आपका विकल्प लंबी कविता ही होना चाहिए।
अज्ञेय के कविता संग्रह आँगन के पार द्वार में ये कविता संकलित है। आँगन के पार द्वार वही संकलन है, वही कविता संग्रह है जिसको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वर्णात्मक और प्रतीकात्मक लंबी कविता है, यानी इसमें वर्णन भी है और उन वर्णनों में कवि ने सुंदर प्रतीकों का प्रयोग भी किया है। और हाँ, एक बात और, आनंद आँगन के पारद्वार का प्रकाशन वर्ष 1961 है। 1961 में ही लिखी गई कविता और 1961 में ही ये उनके कविता संग्रह आँगन के पार द्वार में संकलित की गई। चीनी जापानी लोक कथा पर आधारित है। दोस्तों, वैसे तो ओकाकुरा एक जापानी विद्वान हैं, लेकिन अधिकतर कई बार परीक्षाओं में मैंने देखा है कि चीनी विकल्प भी आ जाता है। तो जो भी विकल्प आए, चीनी जापानी आए तो आपको चीनी जापानी को सही मानना है, अगर जापानी आए तो जापानी को और चीनी आए तो चीनी को, दोनों विकल्प एक साथ नहीं आएँगे और आएँगे तो एक ही विकल्प में आएँगे। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। मूल कथा जो है इसकी, जो जिस कथा को आधार बना करके असाध्य वीणा कविता रची गई है, वो ओकाकुरा जो एक जापानी विद्वान है उनकी एक किताब है द बुक ऑफ टी. उस द बुक ऑफ टी में एक कथानक है, एक कथा है taming of the harp. Taming of the harp शीर्षक से एक कथा है, उसी कथा को आधार बनाकर कवि ने असाध्य वीणा नामक कविता लिखी है। हार्प का मतलब होता है वीणा यानी वाद्य यंत्र, और टेमिंग यानी वीणा को साधने का काम करना। ये टेमिंग शब्द यहाँ साधने के रूप में काम में आया है, लेकिन आजकल जानवरों को साधने, उनको ट्रेन करने के लिए भी टेमिंग शब्द इस्तेमाल किया जाता है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे, कोई भ्रम नहीं रखेंगे। टेमिंग ऑफ द हार्प शीर्षक से जो कथा संकलित है ओकाकिरा की द ओकाकुरा की द बुक ऑफ टी में, उसी को आधार बनाकर ये कविता लिखी गई है। विद्वान, बहुत सारे विद्वानों की मान्यता है कि इसमें बौद्ध दर्शन के तथतावाद का प्रभाव है। आपको ध्यान होगा कि गौतम बुद्ध को कहा जाता है तथागत। तथा का अर्थ आजकल एवं और के अर्थ में लिया जाता है, लेकिन यहाँ तथा का अर्थ है वैसा। तथता यानी वैसा ही, वैसा ही कैसा ही, जो कुछ इस संसार में व्याप्त है, जिसको शब्दों की सीमा में नहीं बांधा जा सकता, वही दोस्तों तथता है, और उसी में विश्वास व्यक्त करना तथतावाद है। और क्योंकि गौतम बुद्ध ने उस तथतावाद को यानी सांसारिक सत्य को जान लिया था, यही कारण है कि उन्हें तथागत यानी तथा को यानी उस तथता को यानी ज्ञान को प्राप्त हुए, गत यानी प्राप्त हुए, तो तथागत कहा जाता है। तो विद्वानों ने इसे बौद्ध दर्शन के तथतावाद से प्रभावित कविता के रूप में स्वीकार किया है। आँगन के पारद्वार जो कवि का कविता संग्रह है, जिसमें असाध्य वीणा कविता संकलित है, वो तीन भागों में मोटे तौर पर संकलित है और उन तीन भागों के नाम आपको कंठस्थ होने चाहिए। पहला है अंतःसलिला, दूसरा है चक्रांत शिला और तीसरा है असाध्य वीणा, जो कि हम पढ़ने जा रहे हैं।
अब असाध्य वीणा जो है, वास्तव में ये असाध्य वीणा एक प्रतीकात्मक शीर्षक है। असाध्य वीणा का अर्थ क्या होता है? शाब्दिक अर्थ की बात करें तो असाध्य वीणा का अर्थ होता है वो वीणा, वो साज जिसे साधा नहीं जा सकता, यानी जिसे बजाना आसान नहीं है, सहज नहीं है। अब इसके प्रतीकार्थ बहुत सारे हो सकते हैं। असाध्य वीणा जैसे जीवन अपने आप में एक असाध्य वीणा है, जैसे ये जगत, इसके रहस्य को जानना अपने आप में एक असाध्य वीणा है, और इसी बात की ओर इस प्रतीक के माध्यम से संकेत किया है कवि ने। अब प्रश्न ये उठता है कि फिर यदि वीणा असाध्य है, यदि जगत असाध्य है, यानी इसे जानना नामुमकिन है, यदि जीवन असाध्य है, तो फिर इसे साधा कैसे जाए? और उसी राह को यहाँ संकेतित करते हैं, इंगित करते हैं कवि अज्ञेय कि आखिर वो राह कौन सी है जिस पर चलकर जीवन की, जगत की जो असाध्य वीणा है, जिसको बजाना, जिसे साधना बहुत मुश्किल है, उसे कैसे साधा जा सकता है। तो इसी पर हम आगे बात करेंगे। तो किरीटी तरु, इसमें जो प्रमुख शब्द इस्तेमाल हुए हैं वो है एक वज्रकीर्ति नाम का व्यक्ति। वज्रकीर्ति एक साधक है, बहुत महान साधक है, कठिन तपस्या की है उसने, और उसी ने अपने जीवन भर की साधना से इस असाध्य वीणा को बनाया है, जिसको आधार बनाकर ये कविता लिखी गई है। उसके बाद है एक किरीटी तरु। ये वीणा आखिर बनी कहाँ से है? तो उत्तराखंड के किरी वन में एक किरीटी नाम का विशालकाय वृक्ष है। ये किरीटी वृक्ष भी उस परम सत्ता, संसार में व्याप्त जो सत्ता है, जिससे सारा का सारा ब्रह्मांड जिस पर टिका हुआ है, जिसके द्वारा संचालित और नियमित होता है, ये किरीटी तरु उसी सत्ता का प्रतीक है। उसके बाद तीसरे, तीसरा महत्वपूर्ण पात्र है प्रियंवद। प्रियंवद वो साधक है जो शुद्ध हृदय से उस वीणा को साधने में सफलता प्राप्त करता है। और भी बहुत सारे हैं जिनको हम कविता पढ़ेंगे, सार पढ़ेंगे उसका, तब उस उस बार के बारे में बात करेंगे। तो किरीटी तरु परम सत्य का प्रतीक है, यानी संसार में जो कुछ भी विद्यमान है, जो सच है, जिसे टाला नहीं जा सकता, लेकिन जिसे अनुभव करने के लिए, जिसे अपने हृदय में महसूस करने के लिए कठोर साधना और पूर्ण समर्पण की आवश्यकता है, उस सत्य का प्रतीक है किरीटी तरु। और जो वीणा से निकला हुआ जो संगीत है, वो उस सत्य की, ये जो परम सत्य है, इसकी सशक्त अभिव्यक्ति का प्रतीक है। इन दो बिंदुओं को आप ध्यान में रखेंगे। अब बात आती है असाध्य वीणा की आखिर मूल संवेदना क्या है, क्योंकि मूल संवेदना को जाने बिना हम कविता के सार को अच्छी तरह से समझ नहीं सकेंगे। तो मूल संवेदना है अहम के विलय, अहम का विलय यानी अपने अहंकार को समाप्त करना, अहम यानी अहंकार।
पूर्ण समर्पण, यानी जो कुछ भी हमें साधना है, जो कुछ भी हमें प्राप्त करना है, अगर सरल शब्दों में और आपके, आप लोगों को ध्यान में रखते हुए बात करूं तो जो भी हमारा लक्ष्य है उसके प्रति पूर्ण समर्पण का भाव रखना, यानी हमें, हम इतने समर्पित हों अपने लक्ष्य के प्रति कि हमें और कुछ आसपास का दिखाई ही न दे, हमारी दृष्टि केवल और केवल अर्जुन की आंख, चिड़िया की आंख पर इस पूर्ण समर्पण भाव से टिकी रहे। तो ये पूर्ण समर्पण होना जरूरी है। फिर सृष्टि के साथ अद्भुत तादाद में स्थापित करना। अब ये सृष्टि आप लोगों के, वैसे तो सृष्टि यानी ये पूरा अखिल ब्रह्मांड ही सृष्टि है, लेकिन यदि आप लोगों के संदर्भ में बात करूं बच्चों, तो ये सृष्टि है वो परिवेश, वो परिवेश जिससे जुड़ा हुआ है आपका लक्ष्य, यानी लक्ष्य को साधने के लिए सबसे पहले उसके परिवेश को अपने भीतर जज्ब करने की जरूरत है, अपने भीतर महसूस करने की जरूरत है। तो उसके सृष्टि के साथ अद्भुत तादाद में स्थापित होना, क्योंकि जब हम उसके परिवेश के साथ एकता स्थापित करेंगे, तादाद में स्थापित करेंगे, एकाकार हो जाएंगे कि हमें कुछ और उस परिवेश के अतिरिक्त दिखाई ही न दे, तो हम अपने लक्ष्य यानी जिसे हम साधना चाहते हैं उसके प्रति तो एकाग्रचित्त हो ही जाएंगे। होने पर ही अलौकिक एवं चमत्कारिक सृजन संभव है। जितने भी अलौकिक महत्वपूर्ण सृजन कार्य होते हैं वे इस स्थिति के बाद ही संभव हो सकते हैं। ये इस असाध्य वीणा कविता की मूल संवेदना है। यानी जो कुछ भी हमें असाध्य लग रहा है, हम जिसे भी साधना चाहते हैं, यहाँ कवि जीवन की बात कर रहे हैं, जगत की बात कर रहे हैं, लेकिन सरल शब्दों में कहें तो हमें जो कुछ भी साधना है उसके लिए हमें अपने अहंकार का विलय करना होगा और लक्ष्य के प्रति पूर्ण समर्पण का भाव रखना होगा और उसके परिवेश के प्रति अपना तादाद में यानी अपने आप को एकाकार करना होगा, अपने आप को लय करना होगा। उसके बाद कोई ताकत ऐसी नहीं जो आपको अपनी उस साधना को सफल करने से रोक सके। दूसरी बात, सृजन की साधना को पूर्ण समर्पण से, अब ये सृजन की साधना कैसे संभव है? पूरे समर्पण के साथ अहंकार रहित होकर लक्ष्य के स्वरूप में लय होकर ही ये साधना संभव की जा सकती है। ये है इस कविता की मूल संवेदना। अब असाध्य वीणा कविता का आखिर मूल कथ्य क्या है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि एक जा, चीनी जापानी लोक कथा पर आधारित है, the taming of the harp. और वो, वो कहानी आखिर क्या है, जब तक आप उस कहानी को नहीं समझेंगे तब तक आप इस कविता को नहीं समझ पाएंगे। तो सबसे पहली बात है कि इसमें कहा गया है कहानी में कि चीन में एक राजा था, उसके पास एक अद्भुत वीणा थी।
ये वीणा वज्रकीर्ति नाम के साधक ने, ये सब भारतीय नामों का कवि ने भारतीयकरण कर दिया है। चीनी जापानी भाषा में जो कविता मूल क, जो कथा है उसमें ये नाम बिल्कुल भिन्न है। तो कवि लिखते हैं कि ये वीणा वज्रकीर्ति नाम के साधक ने किरीटी नाम के तरु के काष्ठ से, यानी उसकी लकड़ी को काट करके बनाई थी और ये वज्रकीर्ति के संपूर्ण जीवन की साधना थी, यानी उसने ये अद्भुत वीणा एक दिन में ही नहीं बना दी, बल्कि उसका पूरा का पूरा जीवन उसने उत्सर्ग कर दिया उस अद्भुत वीणा को बनाने में। तो जिस तरह से वज्रकीर्ति ने अपने पूरे जीवन को समर्पित करके ऐसी अद्भुत वीणा बनाई, उसी तरह से हमें अपने लक्ष्य, जो भी लक्ष्य हम निर्धारित करें, उसके प्रति हमें वही समर्पण भाव रखना होगा। राजा इस अद्भुत वीणा का संगीत सुनने को व्यग्र था, क्योंकि अब वज्र कीर्ति के तो जीवन समाप्त हो गया, तो वीणा राजा के पास आ गई। राजा व्याकुल है कि किस प्रकार मैं इस अद्भुत वीणा का संगीत सुनूं। तो वह संगीत सुनने के लिए व्याकुल है, लेकिन बहुत सारे साधकों को उसने बुलाया, संगीत साधकों को उसने बुलाया, एक से एक नामी संगीतकार वहां आए, लेकिन कोई भी उस वीणा को साध नहीं सका। आखिर क्यों नहीं साध सका? अतः यह वीणा असाध्य वीणा के नाम से प्रसिद्ध हुई, यानी इस वीणा को नाम असाध्य वीणा क्यों मिला? क्योंकि इसे साधने में कोई भी कलावंत, कोई भी महत्वपूर्ण प्रसिद्ध से प्रसिद्ध ज्ञानी से ज्ञानी संगीतकार इसे बजाने में सफल नहीं हो सका। क्यों नहीं सफल हो सका? क्योंकि अहंकार को का विलय नहीं किया गया था, क्योंकि पूर्ण समर्पण नहीं था, क्योंकि सृष्टि के साथ तादाद में स्थापित नहीं किया गया था, इसलिए वो इस वीणा को बजाने में सफल नहीं हो सके। ज्ञान होना, अनुभव होना एक अलग बात है, लेकिन पूर्ण समर्पण के साथ अपने लक्ष्य के साथ एकाकार होकर लक्ष्य की दिशा में कदम बढ़ाना बिल्कुल अलग बात है, और यही अलग बात हमें अपने लक्ष्य के निकट ला करके खड़ा कर देती है। यही बात यहाँ कवि ने की है। तो अंततः प्रियंवद आता है। प्रियंवद जिस जो वीणा बजाने में सफल होता है, राजा के दरबार में पहुंचता है और वो अहंकार को विलीन करके, अहंकार रहित होकर पूरे समर्पण के साथ, सृष्टि के साथ तादाद में स्थापित करता है और अपने विश्वास के बल पर वीणा को साधता है और सभाजनों को अपने अपने सत्य का साक्षात्कार करा सकता है, कराता है। आखिर ये अपना अपना सत्य क्या है? देखिए, इसकी एक मूल, इसका एक संकेत ये भी है असाध्य वीणा का कि प्रत्येक व्यक्ति का अपना अपना सत्य होता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की एक ही दृश्य को देखकर प्रत्येक व्यक्ति की अनुभूतियां एक जैसी नहीं होती। सूर्योदय को देखकर किसी के मन में कोई और भाव उत्पन्न हो रहा होता है, कोई चिड़ियों के कलरव की बात सोच रहा होता है, कोई फूलों के खिलने की बात कर रहा होता है। तो जिस तरह से दृश्य एक है लेकिन उसकी अनुभूतियां प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में अलग-अलग स्तर पर हैं, तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए, उसी स्थिति को ध्यान में रखते हुए कवि यहाँ कह रहे हैं कि वीणा का जब स्वर प्रियंवद ने वीणा को साध कर निकाला तो उस स्वर को, उस संगीत की स्वर लहरी को सुनकर सभा में जितने भी लोग थे उनको अपने अपने सत्य का, अपनी अपनी वास्तविकता का, अपने अपने व्यक्तित्व की गहराई का ज्ञान हो गया, साक्षात्कार हो गया। यानी प्रत्येक व्यक्ति का अपना अपना सत्य होता है, अलग-अलग सत्य होता है। देखिए, दो प्रकार की सत्य की बातें हो गई। एक सत्य वो जो इस संपूर्ण सृष्टि में व्याप्त है, जो सबके लिए एक है। एक सत्य वो जो व्यक्ति किसी भी वस्तु को देखकर, किसी भी दृश्य को देखकर अपने भीतर महसूस करता है, वो सत्य सबका अपना अपना निजी सत्य होता है। और सभी के निजी सत्यों से मिलकर, सत्यों से मिलकर के ही एक विराट सत्य रचा जाता है। तो उसी बात की ओर यहाँ संकल्प, संकेत किया जा रहा है। अनेक वीणा वादकों के बाद, असफल होने के बाद केश कंबली प्रियंवद राजसभा में आया। प्रियंवद को केश कंबली कहकर पुकारा गया है। प्रश्न पूछा जा सकता है केश कंबली किसे कहा गया है, तो प्रियंवद को कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि उसकी जटाएं, जटाजूटधारी है, उसके केश बहुत लंबे हैं और ऐसा लग रहा है मानो पीठ पर रखे हुए हैं, उसके केश फैले हुए हैं और ऐसा प्रतीत होता है मानो उसने केशों का कंबल ओढ़ रखा है, इसलिए उसे केश कंबली कहकर पुकारा गया है। राजा ने जब प्रियंवद दरबार में पहुंचा तो राजा ने उसके प्रति आभार व्यक्त किया और अपने सेवकों को संकेत किया कि जाकर वीणा लेकर आएं। राजा ने प्रियंवद को पूरी की पूरी, जब वीणा आ गई है और प्रियंवद को सुप के सुपुर्द कर दी गई, तब राजा ने प्रियंवद को उस वीणा का कैसे निर्माण हुआ, किरीटी तरु की महिमा क्या थी, किस कितनी पवित्र काष्ठ से इस वीणा को निर, का निर्माण किया गया है वो, और जिसने निर्माण किया वज्र कीर्ति नामक अद्भुत तपस्वी, कठोर तपस्या करने वाले साधक, उनके विषय में बताया। उत्तराखंड के गिरी, उन्होंने राजा ने यह भी बताया कि ये वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांत में स्थित किरीटी वृक्ष से बनी है और ये किरीटी वृक्ष इतना विशाल था कि उसकी ऊंचाई देखकर लगता था जैसे बर्फ के ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के शिखर उसके कानों में कोई रहस्य कह रहे हों। बहुत ध्यान देंगे इस बात की तरफ। इस बात से कवि क्या संकेत करना चाहते हैं? कवि कहना चाहते हैं, कवि किरीटी वृक्ष के आकार की बात कर रहे हैं, वृहद आकार की बात कर रहे हैं और ये आकार ऐसा है मानो किरीटी वृक्ष साधारण वृक्ष न होकर संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त कोई सत्ता है, यानी परम सत्ता का प्रतीक है किरीटी वृक्ष। जब हम ब्रह्म के स्वरूप के विषय में बात करते हैं, जब हम कबीर की साखियां और उनके पद पढ़ते हैं या हम तुलसी के पद पढ़ते हैं, तुलसी के दोहे पढ़ते हैं, तो हम जानते हैं कि ब्रह्म का स्वरूप वहां जो कुछ भी बताया गया है वो किरीटी वृक्ष से काफी कुछ मिलता जुलता है। तो देखिए, किरीटी वृक्ष की विशालता की बात करें तो इतने ऊंचे हैं कि क्योंकि उत्तराखंड है तो हिमालय की पर्वत श्रृंखलाएं हैं और वन प्रदेश है और वहीं पर किरीटी वृक्ष है, तो इतना ऊंचा है किरीटी वृक्ष कि ऐसा लगता है मानो हिम शिखर जो है वो उसके कानों में गुपचुप कोई रहस्यमयी बात कर रहे हो, यानी सचमुच में बात करने की बात नहीं है यहाँ, इसके द्वारा संकेतित है कि उसकी ऊंचाई हिम शिखरों की ऊंचाई तक है। किरीटी वृक्ष के कंधों पर बादल सोते थे और जब आकाश में बादल आते हैं तो ऐसा लगता है मानो उसकी शाखाओं पर, किरीटी वृक्ष क्योंकि आकाश तक ऊंचा दिखाई देता है तो ऐसा लगता है कि मानो उसकी शाखाएं जो उसके कंधे हैं उन पर बादल विश्राम कर रहे हों और उसकी हाथी की सूंड सी शाखाएं, और उसकी शाखाएं इतनी नाजुक और कमजोर नहीं है बल्कि हाथी की सूंड के समान सशक्त, मजबूत और सुदृढ़ हैं। वो शाखाएं कैसी हैं? बर्फीली वर्षा से जीवों की रक्षा करती हैं। यानी जो परम सत्ता है उसका एक गुण होता है। एक तो विशालता हो गई, संपूर्ण संसार में जगत के कण कण में व्याप्त होना, वो किरीटी वृक्ष में है। दूसरा जीवों की रक्षा करना, रक्षा का भाव, तो वो रक्षा का भाव भी किरीटी वृक्ष में है। किरीटी वृक्ष की कोटर में भालू रहते हैं, चाहे कोई भी जीव जंतु हो, समदर्शी होती है परम सत्ता। और इसी प्रकार किरीटी वृक्ष भी समदर्शी के गुण को ग्रहण करता है, अपने व्यक्तित्व में प्रतिबिंबित करता है, अभिव्यक्त करता है, क्योंकि उसकी कोटर में भालू, उसका तना इतना बड़ा है कि उसमें भालू के रहने का स्थान बन जाता है, तो उसकी कोटर में भालू रहते थे और शेर उसकी छाल से कंधे खुजलाते थे और उसकी जड़ें पाताल तक फैली हुई थी, यानी अखिल ब्रह्मांड में व्याप्त है किरीटी वृक्ष, जड़ें पाताल तक फैली थी। और ऐसा माना जाता है हमारे धर्मशास्त्रों में कि वासुकी नाग के फन पर स्थित है ये पृथ्वी। तो वहीं यही उसी प्रसंग को ध्यान में रखते हुए कवि कह रहे हैं कि उसकी जड़ें पाताल तक फैली थी और जो वासुकी नाग था वो उस, उसकी जड़ों का, की सुगंध का सहारा लेकर उन पर अपना फन टिकाकर सोता था। यानी पृथ्वी को आधार भी कौन देता था? किरीटी वृक्ष देता था, क्योंकि स्वयं वासुकी नाग भी उसी पर आधारित था, उसकी जड़ों पर अपना फन टिका करके सोया करता था। वीणा को अब प्रियंवद ने वीणा ले ली, ये सब राजा ने बता दिया प्रियंवद को। प्रियम, प्रियंवद ने वीणा को प्रणाम किया और वज्रकीर्ति एवं किरीटी तरु को प्रणाम किया। ध्यान देंगे, देखिए, पहले उसने वीणा को प्रणाम किया, उसके बाद उसने जिस वस्तु से, जिस वृक्ष से, किरीटी वृक्ष से वीणा बनी थी उसे प्रणाम किया। यानी क्रमशः वो अपने व्यक्तित्व का विस्तार कर रहा है। उसके बाद जिस व्यक्ति ने, जिस साधक ने वीणा बनाई थी उसे प्रणाम किया। यानी हमको इतना अधिक अहंकार से रहित हो जाना है, इतना विनम्र हो जाना है, इतना शुद्ध हृदय हो जाना है कि हम अपने लक्ष्य से जुड़ी हुई प्रत्येक वस्तु को, प्रत्येक परिवेश को आनंद के, आदर के भाव से देखें और सम्मान पूर्वक वीणा को गोद में रख श्रद्धा से अपना मस्तक वीणा के तारों पर टिकाया।
सभा को लगा, जब वीणा का के तारों पर उसने अपना मस्तक टिका दिया प्रियंवद ने, तो सभा में बहुत सारे लोग हैं, बहुत इकट्ठा पूरा जन समुदाय है, क्योंकि सभी को व्याकुलता है वीणा के स्वर को सुनने की। तो उनको लगा कि प्रियंवद सो रहा है, लेकिन वास्तव में प्रियंवद सो नहीं रहा था, बल्कि प्रियंवद आत्मशोधन कर रहा था, अपनी क्षमताएं तलाश कर रहा था, अपने आप को शुद्ध कर रहा था, अहंकार से रहित कर रहा था, ईर्ष्या द्वेष जैसी जितनी भी बुरी भावनाएं हैं उन सबसे रहित कर रहा था, ताकि वो पूर्ण समर्पण के साथ वीणा को स्पर्श कर सके। तो अहंकार मुक्त होकर पूर्ण समर्पण के साथ वह स्वयं को किरीटी वृक्ष को सौंप रहा था, क्योंकि वीणा किससे बनी थी? वीणा बनी थी किरीटी वृक्ष से। प्रियंवद कहता है, हे किरीटी तरु, अब देखिए समर्पण भाव, हे किरीटी तरु, यह वीणा तेरी काया को छेद कर बनाई गई है, यानी तेरी शाखाओं से, तेरे काष्ठ से बनी है। मैं तेरे सम्मुख अत्यंत तुच्छ हूं, अहंकार का विलय, मैं बहुत छोटा हूं, तुम महान हो, विशाल हो, ब्रह्मांड में व्याप्त हो, अतः मैं इस पर अपने हाथों की चोट नहीं दे सकता, क्योंकि ये वीणा तुम्हारे काष्ठ से बनी है और मैं, तुम मेरे अस्तित्व की तुलना में तुम्हारा अस्तित्व विशाल काय है, अखिल ब्रह्मांड में व्याप्त है, इसलिए मैं कैसे ये साहस करूं कि मैं अपने हाथों से इस वीणा के तारों पर चोट दूं, क्योंकि ये मेरे लिए दुस्साहस होगा। इतनी विनम्रता, इतना अहंकार रहित हो जाता है प्रियंवद। वह किरीटी तरु को पिता तुल्य, कि आप मेरे पिता के सदृश हैं, आदरणीय हैं, स्वयं को उनकी गोद में बैठा एक प्रसन्नचित्त अबोध बालक मानता है और उससे, उनसे प्रार्थना करता है किरीटी वृक्ष से कि आप मुझे संभालें। संभालना किस अर्थ में है कि वीणा को साधने के लिए मुझे संभालना है। वह किरीटी तरु से प्रार्थना करता है कि हे किरीटी वृक्ष, तुम गाओ, कि मैं तो बजाने का साहस नहीं कर सकता इस, इस वीणा को, ये इतनी पवित्र मंत्रपूत वीणा है, मंत्रों से सिद्ध किए गए काष्ठ से बनी वीणा है, तो ऐसी स्थिति में मैं इस पर अपने हाथों का प्रहार नहीं कर सकता। इसलिए हे किरीटी वृक्ष, तुमने अपनी सृष्टि से जो ध्वनियां, जो संगीत प्रकृति का अपने भीतर समेटा है इतने सैकड़ों हजारों वर्ष तक, उसे तुम खुद गाओ। मेरा साहस नहीं, मेरी क्षमता नहीं, मेरा सामर्थ्य नहीं कि मैं तुम्हें इसे बजाकर उस सुर को निकाल सकूं, क्योंकि तुम स्वयं ही इसमें संगीत बनकर अपने आप को अभिव्यक्त कर सकते हो। ये वीणा तुम्हारे सम्मुख रखी है, तुम्हारे ही स्वरूप से बनी है, इसलिए इसे मैं नहीं बजाऊंगा, आप स्वयं बजाएंगे। ये समर्पण पूर्ण प्रार्थना करता है प्रियंवद किरीटी वृक्ष से। तुम अब, अब वो किरीटी वृक्ष के का गुणगान करता है, वो कहता है कि तुम अविनाशी हो, तुम्हें कोई नष्ट नहीं कर सकता, तुम आत्मभरित यानी स्वयं में पूर्ण, रसविद संसार के सभी रसों को जानने वाले, हो। तुम इसमें अपनी आत्मा भर दो, अपनी आत्मा भर दो, यानी अपनी जो अद्भुत चेतना है, अलौकिक चेतना, उसका संचार कर दो। क्योंकि जब वीणा में तुम्हारी चेतना का संचार होगा तो वीणा, प्रियंवद को विश्वास है कि वीणा स्वतः ही बज उठेगी। तुम गाओ और मेरे अंधकारपूर्ण हृदय में वेदों और स्मृतियों के ज्ञान का प्रकाश भर दो, क्योंकि गाएगा कौन? किरीटी वृक्ष गाएगा, ऐसा प्रियंवद उससे प्रार्थना कर रहा है। इसी प्रसंग में कवि किरीटी तरु की चर्चा करते हैं। उसके बाद सारा जो वन प्रदेश जहाँ पर किरीटी वृक्ष मौजूद है, स्थित है, उस वन प्रदेश की यानी पूरे परिवेश, पूरी उस उस क्षेत्र की जो सृष्टि है, उसका पूरा विस्तृत दृश्य प्रस्तुत करते हैं कवि। प्रियंवद किरीटी तरु की महिमा और दिव्यता में धीरे धीरे डूब जाता है और स्वयं को भूल जाता है। इतना डूब जाता है कि उसे अपने अस्तित्व का एहसास ही नहीं रहता। इस कदर डूबने की आवश्यकता है हमें भी बच्चों अपने लक्ष्य के लिए। प्रियंवद किरीटी तरु से संगीत के सरस स्वर प्रदान करने की याचना करता हुआ कहता है कि हे तरु, यदि मुझमें तनिक भी अहंकार जागृत हुआ हो तो उसे मेरी भूल मानकर क्षमा करना। यदि फिर भी अब इतने प्रयत्न के बाद भी यदि मुझमें तनिक भी अहंकार हो तो उसे मेरी भूल मानना, मुझे क्षमा करना और अपने स्नेह की वर्षा कर मुझे अपनी शरण में ले लो। यानी आप तो शरणदाता हैं, आप सभी जीव जंतुओं को चाहे वो छोटा हो या बड़ा, बिना किसी भेदभाव के अपनी शरण में लेकर उसकी सुरक्षा का प्रबंध करते हैं, तो मैं भी आपकी शरण में हूँ, तो आप भी अपने स्नेह की वर्षा कर मुझे अपनी शरण में ले लें। यानी पूर्ण समर्पण का भाव हो गया। वह कहता है कि हे किरीटी वृक्ष, तू मुझे अपने दिव्य संगीत में इतना डुबा दे कि मैं स्वयं को भूलकर तेरी उस मधुर ध्वनि में लीन हो जाऊँ। यानी एकाकार होने की प्रार्थना करता है प्रियंवद। अंततः समाधिस्थ प्रियंवद के सधे स्पर्श से वीणा बजने लगती है। यानी दृश्य ये है दोस्तों, आपको इस बात को अच्छी तरह इस बिंदु को समझ लेना है कि क्योंकि वीणा पर मस्तक टिका दिया है प्रियंवद ने और वो अपने आप को सौंप रहा है वीणा को, और वीणा किससे बनी है? किरीटी वृक्ष को और उस पूरे वन प्रदेश को। तो जब वो उतना एकाकार हो जाता है उस किरीटी वृक्ष में और उस प्रदेश में, उस वन प्रदेश में जहाँ पर किरीटी वृक्ष मौजूद है, तो वो अपने अस्तित्व को भूल जाता है। उसे ध्यान नहीं रहता कि उसके हृदय की गतिविधि, उसके शरीर की कैसी गतिविधियाँ हो रही हैं। तो वो जब पूरी तरह समर्पित हो जाता है तो उसके खुद ब खुद हाथ सधे स्पर्श से, बिल्कुल जैसे एक कुशल कलावंत वीणा को बजाया करता है, वैसे ही स्पर्श से वीणा बजने लगती है। और उसकी अलौकिक स्वर लहरी सुनकर सभी जो सभा में उपस्थित लोग हैं, जन समुदाय है, राजा है, रानी है, मंत्रिमंडल के सदस्य हैं, वे सब मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। कवि लिखते हैं कि राजसभा में उपस्थित सभी जन उस संगीत लहरी में एक साथ डूबे, उस संगीत में एक साथ डूबे, यानी एक साथ वे भी एकाकार हो गए उस संगीत के माध्यम से। क्योंकि वीणा का संगीत क्या था? वीणा का संगीत था परम सत्य की वाणी। तो परम सत्य की वाणी में सभी डूब गए, लेकिन ध्यान देंगे, सबने अलग-अलग रूपों में वीणा के संगीत को अनुभव किया। जैसा मैंने आपको बताया कि डूबे सब एक साथ, लेकिन सभी के अनुभव अलग-अलग थे, सभी के सत्य अलग-अलग थे, सबने अलग-अलग प्रकार की अनुभूतियां उस संगीत से अनुभव की, प्राप्त की और स्वयं को जाना और धन्य माना, और स्वयं को जाना, अपने वास्तविक स्वरूप को जाना और अपने आप को धन्य माना। सबकी अनुभूतियां अपनी-अपनी भावनाओं के अनुरूप भिन्न-भिन्न रही। राजा को अनुभव हुआ। अब राजा को क्या अनुभव हुआ? राजा को अनुभव हुआ जैसे यश और विजय की देवी जयमाला लिए मंगल गीत गा रही हो, उसे अपना मुकुट हल्का लगने लगा। मुकुट हल्का होने का मतलब क्या है कि राजा होने का जो अहंकार था समाप्त हो गया, मुकुट हल्का लगने लगा। ईर्ष्या, महत्वाकांक्षाएं, द्वेष, चाटुकारिता जैसी जितनी भी दुर्भावनाएं थी वो एकाएक उस संगीत में डूबकर जैसे समाप्त हो गई और उसे अपना स्वर्ण रूपी जीवन निखरा हुआ प्रतीत होने लगा। और उसने संकल्प किया, उसने संकल्प किया कि अब वो जो भी कार्य करेगा धर्म भाव से करेगा, अपना दायित्व समझते हुए पूरी निष्ठा और समर्पण के साथ करेगा। अब बात आती है कि रानी को क्या अनुभव हुआ। रानी को अनुभव हुआ क्योंकि रानी नित्य प्रति अपने आभूषणों, अपनी वेशभूषा, अपनी साज सज्जा में ही लिप्त रहती थी, तो रानी को अनुभव हुआ कि उसके समस्त आभूषण अंधकार के कण हैं। संगीत लहरी एक थी, लेकिन राजा का की अनुभूति अलग है, राजा का सत्य अलग है, रानी का सत्य अलग है। इसी प्रकार सभा में उपस्थित सभी मनुष्यों के सत्य अलग-अलग थे। आभूषण अंधकार के कण हैं। संपूर्ण सृष्टि में क्या है? केवल असीमित प्रेम का प्रकाश व्याप्त है। वह अब उसी समष्टिगत प्रेम को साधेगी। यानी रानी को अनुभव हुआ कि वो अब तक जिस भौतिकता में, जिन आभूषणों के प्रति प्रेम में डूबी थी, वास्तव में वो तो अज्ञानता है। सच्चा प्रेम तो इस संपूर्ण सृष्टि के प्रति प्रेम है। और उसने निश्चय किया कि अब वो इस समष्टि के प्रति सारे जो परिवेश है, सारा जो समुदाय है, सारा जो ब्रह्मांड है, इसके प्रति प्रेम की साधना करेगी। तो उसका अपना ये सत्य था। किसी को वह संगीत प्रभु के कृपा वाक्य के समान, जो भक्त था उसे लगा कि ये संगीत कोई मामूली संगीत नहीं है, बल्कि प्रभु का आशीर्वाद है। किसी को लगा कि जैसे जो आतंकित जीवन व्यतीत कर रहा था, उसे लगा जैसे इस संगीत से उसे मानो आतंक से मुक्ति मिल गई हो। किसी जो धन लोलुप थे उन्हें लगा धन से मोह रखने वालों को उसमें, उस संगीत में क्या सुनाई दिया? सोने के सिक्कों की खनक सुनाई दी। तो किसान थे उनको अन्न की सौंधी सौंधी खुशबू सुनाई सुंघाई दी। ऐसा लगा उन्हें कि अन्न की सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है। किसी को उसमें नई वधू के पायल की खनक सुनाई दी, किसी को शिशु की किलकारी सुनाई दी, किसी को जाल में फंसी हुई मछली की तड़पन सुनाई दी, किसी को खुले आकाश में उड़ती चिड़िया की चहक सुनाई दी। जैसा जैसी जिसकी मनोवृत्ति थी, जैसा जिसका व्यक्तित्व था, जैसा जिसका हृदय था उसी के अनुरूप सबने उस एक परम सत्य से अलग-अलग अनुभूतियां प्राप्त की, यानी प्रत्येक व्यक्ति का अपना एक अलग सत्य होता है। सभी मुग्ध होकर उस मधुर दिव्य स्वर लहरी में डूबे, तैरे, उसमें तैरे और भाव विभोर हुए। सबने अपने स्वरूप को, उसकी सीमाओं को जाना और महसूस किया जैसे कि वे तैर कर पार पहुंच गए हों। वीणा के मौन हो जाने पर राजा ने प्रियंवद को धन्यवाद दिया। रानी ने उसे अपना सतलड़ा हार भेंट किया। अंत में प्रियंवद ने कहा कि इसमें कोई मेरा श्रेय नहीं, मैं तो स्वयं वीणा में डूब गया था। और यहीं पर यह कविता समाप्त हो जाती है। अब असाध्य वीणा की कुछ एक प्रमुख पंक्तियां, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण पंक्ति है आ गए प्रियंवद केश कंबली गुफा गेह। ये असाध्य वीणा की पहली पंक्ति है। कविता की पहली पंक्ति कौन सी है? तो ये कविता की पहली पंक्ति है। राजा के दरबार में प्रियंवद पहुंचता है और राजा उसका स्वागत करते हैं कि हे प्रियंवद, तुम आ गए, तुम, तुम्हारे जो केश हैं वो कंबल के समान तुम्हारी शरीर पर छाए हुए हैं और तुम गुफा में रहने वाले हो। गुफा में, गुफा गए, गुफा ही जिसका घर है। गेह का अर्थ होता है घर। अब ये पंक्ति हो गई। उसके बाद राजा पूरा परिचय देता है जिसकी चर्चा हम पिछले उसमें कर चुके। अब राजा कहता है, अपनी पीड़ा बताता है, अपनी वेदना बताता है। वीणा आ चुकी है प्रियंवद के पास। वो कहता है, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत की मैं इतने समय से व्याकुल हूं इस पीड़ा का, इस वीणा का स्वर सुनने के लिए, इसकी स्वर लहरी में डूबने के लिए। मैंने बड़े-बड़े कलाकारों को बुलाया, लेकिन वे सभी पराजित हुए, यानी कोई भी इस वीणा को बजा नहीं सका। सबकी विद्या हो गई अकारथ, यानी सबकी विद्या जो संगीत में जिन्हों जो जो विद्या प्राप्त की थी उन्होंने, वो सब व्यर्थ चली गई। और सबको बड़ा अहंकार था कि हम इतने बड़े संगीतज्ञ हैं, इतने बड़े वादक हैं, लेकिन वो सबका वो जो दर्प था वो भी चूर हो गया। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। एक से एक ज्ञानी मेरे दरबार में आए, गुणवान व्यक्ति जो संगीत में पारंगत थे वे इस दरबार में आए, लेकिन कोई भी इस वीणा को साध नहीं सका, यानी इसमें से स्वर नहीं निकाल सका। यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। और क्योंकि ध्यान देंगे, असाध्य वीणा क्यों के रूप में प्रसिद्ध क्यों हुई ये वीणा? क्योंकि कोई भी ज्ञानी गुणी उसे साधने में सफल नहीं हुआ था। पर मेरा अब भी है विश्वास, राजा कहता है, लेकिन मैंने अभी हारा नहीं हूं, निराश नहीं हुआ हूं, मेरा अब भी विश्वास है कि कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। कृच्छ तप का मतलब है कठोर तपस्या।
कि वज्रकीर्ति ने इस वीणा को बनाने में जीवन भर जो कठोर तपस्या की वो व्यर्थ नहीं जाएगी। निश्चित रूप से वीणा एक न एक दिन अवश्य बोलेगी। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। कि वीणा तो बोलेगी, लेकिन कब बोलेगी? जब सच्चा स्वर का साधक इसे अपनी गोद में रखेगा और पूर्ण समर्पण भाव से इसके तारों को छेड़ेगा, तभी इस वीणा में से स्वर निकलेगा। अगला अस्पर्श। अब ये वो प्रसंग है दोस्तों जब वीणा उस गोद में रख रख लेता है प्रियंवद और उसके बाद उसकी उंगलियाँ खुद ब खुद उस वीणा के तारों को, क्योंकि वो डूब चुका है, किसमें? वीणा में, किरीटी तरु में और किरीटी तरु के परिवेश में। तब कवि लिखते हैं अस्पर्श छुअन से छुए तार, कि उसके हाथों ने इतने हल्के स्पर्श से, क्योंकि प्रियंवद पहले ही कह चुका है कि तुम इतने महान हो किरीटी वृक्ष कि तुम्हारे काष्ठ से बनी हुई इस वीणा पर मैं अपने हाथों की चोट भला कैसे दूँ, इसलिए तुमसे मेरा विनम्र निवेदन है कि तुम्हें इस वीणा में से स्वर स्वयं ही निकालना होगा। मेरी सामर्थ्य, मेरा इतना साहस नहीं कि मैं इस वीणा के तारों पर अपने हाथ की चोट दे सकूँ। इसलिए कैसे छुए उसने? अस्पर्श छुअन, बहुत हल्के हाथ, देखिए बिना स्पर्श किए और फिर छू भी रहा है, यानी विरोधाभास अलंकार हो गया। अस्पर्श छुअन से छुए तार, छुअन और छुए यानी छेकानुप्रास अलंकार हो गया। उसके हाथों ने बहुत हल्के कोमलता से उसके तारों को छुआ, धीरे बोला, धीरे से बोला, राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं कि आपने इतने बड़े-बड़े कलाकारों को बुलाया, लेकिन हे राजन मैं तो कलावंत नहीं हूँ, मैं तो एक ऐसा शिष्य हूँ जो अभी ज्ञान ही प्राप्त कर रहा हूँ, जो साधना करना सीख रहा हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। और मैं जीवन का जो अनभिव्यक्त सत्य है, जो इस सृष्टि की जो सच्चाई है, उस सच्चाई का मैं साक्षी हूँ। मैं स्वयं मतलब उस सत्य को जानने का प्रयत्न कर रहा हूँ। और ये जो वीणा है ये किसने बनाई थी? वज्र कीर्ति जैसे कठोर साधक ने बनाई थी, महान साधक ने बनाई थी। और वो वज्र कीर्ति कैसे थे? जिन्होंने जीवन के अनकहे सत्य को अपने भीतर अनुभव कर लिया था। तो ऐसी स्थिति में भला मैं इस वीणा को क्या बजा पाऊँगा, ये इसमें व्यंजित है। प्राचीन किरीटी तरु, एक तो वज्र कीर्ति की साधना का प्रतिफल है ये वीणा, दूसरा प्राचीन किरीटी तरु से बनी है ये वीणा, जो किरीटी तरु स्वयं में परम सत्य है, अखिल ब्रह्मांड में परम सत्य की तरह विद्यमान है। अभिमंत्रित वीणा, और इसके अतिरिक्त ये जो वीणा बनी है ये प्राचीन किरीटी तरु से बनी है, वज्र कीर्ति ने बनाई है, और ये मंत्रों से सिद्ध वीणा है। अभिमंत्रित यानी मंत्रों से सिद्ध।
ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है कि जब भी मैं इनका ध्यान करता हूं, वीणा का ध्यान करता हूं, फिर किरीटी वृक्ष का ध्यान करता हूं, फिर वज्रकीर्ति जैसे महान साधक का ध्यान करता हूं, तो मेरा तो रोम रोम रोमांचित हो उठता है, मैं भाव विभोर हो उठता हूं, मैं अपने आप को बहुत तुच्छ अनुभव कर रहा हूं, मैं भला कैसे इस वीणा को बजाऊं। अगला अंश है, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा। ये वो प्रसंग है जब उसने अपना मस्तक टिका लिया वीणा पर और सब सोच रहे हैं सभासद, सभा में बैठे सभी जन कि प्रियंवद सो रहा है, लेकिन वो क्या कर रहा था उस स्पंदित सन्नाटे में, कि सन्नाटा भी था और स्पंद से युक्त भी था, क्योंकि बहुत सारे जीवित प्राणी मनुष्य वहां बैठे थे, सबकी सांसों का स्पंदन उस वातावरण में, परिवेश में मौजूद था। यहां भी विरोधात्मक सौंदर्य, विरोधाभास, स्पंदन भी है और सन्नाटा भी है। इसके अलावा छेकानुप्रास अलंकार। मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा। क्या उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद मौन होकर के वीणा को साधने का प्रयत्न कर रहा था? कवि लिखते हैं नहीं, वो वीणा को साधना, साधने की सामर्थ्य तो उसकी थी ही नहीं, तो वो ऐसा नहीं कर रहा था, बल्कि क्या कर रहा था, स्वयं अपने को शोध रहा था, स्वयं अपने आप को शोध रहा था कि उसके अंदर जो भी विकार हैं उनको शुद्ध करे, उनको दूर करे, ताकि पूर्ण समर्पण, शुद्ध हृदय और अहंकार से रहित होकर वो अपने आप को किरीटी वृक्ष को समर्पित कर सके। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। और वो कहाँ एकाकार था, उसका ध्यान कहाँ लगा था? उसका ध्यान वीणा पर नहीं था, बल्कि वीणा के माध्यम से वो किरीटी वृक्ष की तरफ एकाग्रचित हो रहा था। और किरीटी वृक्ष के माध्यम से, देखिए साधना के कई सोपान होते हैं, सीढ़ियां होती हैं, किरीटी वृक्ष के माध्यम से वो उसके परिवेश के को अपने आप को सौंप रहा था। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे, कि भला किसमें इतना साहस है कि वो अहंकार से युक्त होकर, दंभ यानी अहंकार से युक्त होकर इस मंत्रों से सिद्ध, मंत्रों से पवित्र किए गए ये जो अद्भुत वाद्य यंत्र है, अद्भुत कलात्मक, कारू मतलब कलात्मक जो वाद्य यंत्र है, उसके सम्मुख आने का साहस कोई अपने अहंकार से युक्त होकर कर ही नहीं सकता। इसलिए प्रियंवद क्या कर रहा था, अपने आप को शोध रहा था। उसके बाद किरीटी तरु को और उस परिवेश को, जहां किरीटी वृक्ष मौजूद था, उस परिवेश को, उस किरीटी वृक्ष को अपने आप को समर्पित कर रहा था, यानी विनम्रता से युक्त हो रहा था। प्रश्न अलंकार हो गया है।
अब वो कहता है प्रियंवद, वो दीर्घकाय, देखिए ये सब वो जो कह रहा है वो मौन भाषण वार्तालाप चल रहा है उसका, प्रियंवद का, वो सभाओं में बैठे हुए किसी भी व्यक्ति को सुनाई नहीं दे रहा। वो कहता है ओ दीर्घकाय, दीर्घकाय संबोधन किसके लिए है? किरीटी वृक्ष के लिए, कि एक विशाल आकार वाले वृक्ष, वो पूरे झारखंड के अक्षर अग्रज, झारखंड यानी पूरा जो वन प्रदेश है उसमें तुम सबसे पुराने वृक्ष हो, यानी सबसे बड़े हो, सबसे बड़े हो, अग्रज हो। बड़े होने का भाव यानी सम्मान और श्रद्धा भाव के अधिकारी हो। तात, तात पिता इसका एक अर्थ होता है, एक अर्थ होता है कोई भी आदरणीय व्यक्ति, तो दोनों अर्थ हम यहाँ ग्रहण कर सकते हैं। हे पिता, हे आदरणीय, आप सखा भी हैं, गुरु भी हैं, क्योंकि मार्गदर्शन भी करने वाले हैं, आप दूसरों को आश्रय देने वाले भी हैं, आप त्राता यानी दूसरों की रक्षा करने वाले भी हैं, और आप विशाल छायादार वृक्ष हैं। महत छाया यानी विशाल छायादार वृक्ष हैं, यानी अपनी छाया में, अपनी शरण में सभी पीड़ितों को, सभी कष्ट में रहते हुए जो भी जीवित प्राणी हैं, जो सजीव हैं, चाहे वे जीव जंतु हों, पशु पक्षी हों, कोई भी हो, चाहे जंगली जानवर ही क्यों ना हो, सभी को समान भाव से आप आश्रय देते हैं, संरक्षण प्रदान करते हैं। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप। और आप क्या हैं? जितनी भी आपके वन में जो भी जीव जंतु हैं, बरसात होती है तो अलग-अलग तरह के जीव जंतु बोलते हैं, चिड़िया अलग ध्वनि करती हैं, जो जंगली जानवर हैं वे अलग प्रकार की ध्वनि करते हैं, और सृष्टि के हर तत्व की अपनी एक अलग ध्वनि है। तो इतनी सारी ध्वनियों को हे किरीटी वृक्ष आपने सैकड़ों हजारों वर्ष तक अपने भीतर जज्ब किया है, अपने भीतर समेटा है, संचित किया है। तो आप जीते जागते उनके मूर्त रूप हो, यानी साक्षात उन सभी ध्वनियों का साक्षात रूप हो। वृंदगान यानी समूह, पक्षियों के समूह का गान, उसका साकार रूप हो आप, साक्षात आप रूप हो, क्योंकि आपने इतने सैकड़ों हजारों वर्ष तक इन सारी ध्वनियों को अपने भीतर संचित किया है, समेटा है। मैं तुझे सुनूं इसलिए है किरीटी वृक्ष, मैं आपके अंदर संचित की हुई वो सारी सैकड़ों हजारों वर्ष की ध्वनियों को सुनना चाहता हूं, उन ध्वनियों को देखना चाहता हूं, उनमें एकाग्र हो जाना चाहता हूं। कैसे एकाग्र होना चाहता हूं कि उनमें इतना डूब जाऊं कि पलक भी न झपकूं, स्तब्ध मेरी वाणी एकदम वाणी रहित हो जाऊं, संयत हो जाऊँ, अपना संतुलन ना भूलूं, संयुक्त यानी पूरी तरह से उन ध्वनियों में खो जाऊँ और निर्वाक यानी बोलने की मुझे आवश्यकता अनुभव न हो, यानी उस निश्चित क्षण में, एकाकार होने के क्षण में मैं केवल और केवल उन सारी ध्वनियों को अपने भीतर अनुभव करूँ, उनमें डूब जाऊँ। कहाँ साहस पाऊँ? अब ऐसा साहस मैं भला कहाँ से पाऊँ कि कौन सा साहस की बात की जा रही है कि मैं इस वीणा को अपने हाथों से, के स्पर्श से छू सकूँ, इस पर चोट दे सकूँ और इससे वो स्वर निकाल सकूँ, ऐसा साहस मुझमें नहीं है। अगला अंश, यह वीणा रखी है। अब वो कह देता है, समर्पित हो गया पूरी तरह से, कह रहा है ये वीणा रखी है, ये कैसी है? तेरा अंग अपंग, अपंग मतलब तेरे अंग को काट कर बनाई गई ये वीणा है, तेरा ही हिस्सा है, तेरे ही स्वरूप का ये अंग है, अंश है, किंतु अंगी, लेकिन जिससे बनी है वो अंगी तू है। और तू कैसा है? तू अक्षत है, कभी तुझको काटा नहीं जा सकता, अखंड है तू, आत्मभरित यानी स्वयं में पूर्ण है तू। सारी विशेषताएँ ब्रह्म की हैं, परम सत्ता की हैं, ध्यान देंगे। रसविद, सभी प्रकार के संसार के जो रस हैं उन सबको विद यानी जानने वाला है। इसलिए हे किरीटी वृक्ष, इस वीणा के स्वरों में तू स्वयं गा, यानी तू अपनी उन ध्वनियों को जो सैकड़ों हजारों वर्ष से तूने संचित की हैं, उन ध्वनियों को तू गा, तू अभिव्यक्त कर। यानी प्रियंवद का अभिप्राय क्या है? प्रियंवद का अभिप्राय है कि इन ध्वनियों को केवल और केवल हे किरीटी वृक्ष आपको स्वयं ही अभिव्यक्त करना पड़ेगा। इस वीणा को मैं नहीं बजाऊँगा, इस वीणा के स्वर में आप स्वयं अपने स्वरूप को अभिव्यक्त करेंगे। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा, और एक ऐसी स्वर लहरी इसमें से निकाल जिससे मेरा जो ये अंधकार से भरा हुआ जो हृदय है, जिसमें अज्ञानता का अंधकार व्याप्त है, उसमें ज्ञान का प्रकाश जागृत हो जाए। और वो ज्ञान कौन सा हो? हमारे स्मृति ग्रंथों का हो, हमारे वेदों का हो। श्रुति वेदों को कहा जाता है, हमारे वेदों का हो। और उन उस ज्ञान के माध्यम से मैं तुझे स्पर्श करने का साहस जुटा सकूँ, ऐसा साहस मुझे दे, ऐसी सामर्थ्य है किरीटी वृक्ष मुझे दे। अगला अंश, सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको मुझसे सोख, वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। अब प्रियंवद पूरी तरह से किरीटी वृक्ष में एकाकार हो चुका है, उसमें ध्यानस्थित हो चुका है, उसे अपने अस्तित्व के विषय में कोई भी बोध अब नहीं है। अब वो उन सारी ध्वनियों को सुन रहा है जो उस परिवेश में जीव जंतुओं की, पशु पक्षियों की विद्यमान है। तो वो कहता है सुनता हूँ मैं, और मैं सब सारी ध्वनियों को सुन रहा हूँ, और प्रत्येक स्वर का जो कंपन है वो मुझे ऐसा लगता है जब मैं उसे अपने भीतर महसूस करता हूँ, उसमें अपने आप को डुबो देता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है मानो मुझ वो स्वर मुझको मुझसे सोख रहा हो। मुझको मुझसे सोखने का अर्थ यह है कि मैं अपने अस्तित्व के प्रति बेखबर हो जाता हूं। मुझे बोध ही नहीं है कि मेरा अस्तित्व स्वयं भी है। मुझे लगता है मानो मैं भी उन्हीं ध्वनियों का एक हिस्सा हूं। वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूं और जिस तरह से विभिन्न ध्वनियों से गुंजायमान होती हुई पवन एक स्थान से दूसरे स्थान पर बह जाती है, उसी तरह से हे किरीटी वृक्ष, तुम्हारी ध्वनियों में खोकर, अनस्तित्व होकर, अपने बोध, अपने अस्तित्व के बोध से रहित होकर मैं भी उसी वायु की तरह से उड़ जाता हूं, यानी पूरी तरह से तुम्हारी उन ध्वनियों में डूब जाता हूं। पर मुझे स्मरण है, पर मुझको मैं भूल गया हूं कि मुझे आपका जो वो परिवेश है ये किरीटी वृक्ष, उसकी एक एक ध्वनि, उसका एक एक परिवेश का एक एक बिंदु मुझे याद है, लेकिन मैं भूला क्या हूं? मैं पर मुझको मैं भूल गया हूं, लेकिन मेरा अस्तित्व क्या है, मेरी पहचान क्या है, इसे मैं पूरी तरह से भूल चुका हूं। सुनता हूं मैं, पर मैं मुझसे परे शब्द में लिए मान। मुझे सब कुछ सुनाई दे रहा है, लेकिन मैं क्या सुन रहा हूं? मैं सुन रहा हूं मेरे स्वयं के अस्तित्व के अलावा जितनी भी शब्द आपके स्वरूप में हैं, उन सब में लय होकर मैं उन्हीं की ध्वनियों को सुन रहा हूं। लय लीयमान यानी लीन होते हुए, यानी पूरी तरह से प्रियंवद एकाकार हो चुका है। अगला अंश, मैं नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं, यानी अनस्तित्व, अस्तित्व बोध लुप्त हो चुका, पूरी तरह से लय हो गया। प्रियंवद कह रहा है नहीं, मैं नहीं नहीं, मेरा अस्तित्व कुछ है ही नहीं, मैं तो कहीं भी नहीं हूं। ओरे तरु, हे किरीटी वृक्ष, ओरे वन, हे किरीटी वृक्ष वाले वन प्रदेश, ओ स्वर संभार, स्वर संभार यानी विभिन्न स्वरों का संचित रूप। किसको संबोधित किया जा रहा है ये शब्द कह करके? किरीटी वृक्ष को संबोधित किया जा रहा है, वन को संबोधित किया जा रहा है। नादमय संस्कृति, नाद यानी ध्वनि से युक्त, क्योंकि विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं की वस्तुओं की ध्वनियां हैं, तो नाद युक्त संस्कृति यानी प्रकृति, सृष्टि। ओ रस प्लावन, और सभी रसों का विद है वो, सब रसविद कहा गया है किरीटी वृक्ष को, तो सभी प्रकार के रसों से सराबोर है, लबालब भरा हुआ है जो मुझे क्षमा कर, मुझे अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो मुझे क्षमा कर, विनम्रता का भाव।
अहंकार रहित होने और विनम्रता का भाव। भूल अकिंचनता को मेरी, कि मैं अकिंचनता यानी तुच्छ होने का भाव, मैं तुच्छ हूं इस बात को एक बार के लिए भूल जा, मुझे ओट दे और क्या कर, मुझे अपनी शरण में ले ले, मुझे अपनी सुरक्षा प्रदान कर, ओट दे, सुरक्षा प्रदान कर, मुझे अपनी छाया में ढक ले, ताकि मैं केवल और केवल तुझ में डूबकर उस आनंद लोक में डूबा रहूं जिसमें डूबना मैं चाहता हूं। छा ले, मुझे ढक ले। ओ शरण्य, किसको कहा गया है शरण्य? प्रश्न पूछा जा सकता है, शरण देने वाले को शरण्य कहा जाता है। और ये कौन है? ये है किरीटी वृक्ष। मेरे गूंगेपन को तेरे सोरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबोले। और मैं, क्योंकि मेरा स्वर तेरे स्वर के सामने कुछ भी नहीं है, इसलिए मैं अवाक हो गया हूं, निर्वाक हो गया हूं, क्योंकि यही प्रार्थना की थी प्रियंवद ने। तो वो कह रहा है मेरा जो ये गूंगापन है कि मैं अपने अनुभूत को अभिव्यक्त नहीं कर पा रहा हूं, उस गूंगेपन को तू अपने स्वर के सागर के ज्वार में डुबो ले, यानी अब पूरी तरह से मेरे स्वर को, मेरी ध्वनि को अपने ध्वनि में लय कर ले, मुझे एकाकार कर ले। स्वर सागर छेकानुप्रास अलंकार, और स्वर रूपी सागर तो रूपक अलंकार। आ मुझे भुला, अगला है आ मुझे भुला तू उतर बीन के तारों में, कि मुझे अपने परिवेश से, अपने अस्तित्व के बोझ से बिल्कुल ऊपर उठा दे, मुझे याद ही ना रहे मैं कौन हूं। और तू क्या कर, हे किरीटी वृक्ष, तू इन बीन के यानी वीणा के तारों में तू स्वयं उतर करा, क्योंकि शुरू से वो क्या प्रार्थना कर रहा है, उसका विनम्र निवेदन है कि जो स्वर संचित है इस वीणा में, उसे केवल और केवल किरीटी वृक्ष की महिमा ही अभिव्यक्त कर सकती है। प्रियंवद की इतनी सामर्थ्य नहीं कि वो उसे अपनी हाथों की चोट से उस स्वर को निकाल सके। अपने से गा, तुझे खुद गाना पड़ेगा, अपने को गा। और क्या गाना है? अपने भीतर संचित जितनी भी स्वर लहरियां हैं उन सबको, यानी अपने वास्तविक स्वरूप को अभिव्यक्त कर। अपने खगकुल को मुखरित कर, तेरे वृक्ष की शाखाओं पर जो पक्षियों के समूह ने विभिन्न प्रकार की वाणी बोली है, विभिन्न प्रकार के स्वरों से, अपने कलरव से तेरे परिवेश को गुंजायमान किया है, उसे मुखरित कर, यानी उसे अभिव्यक्त कर। अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों की ताल बांध, और तेरी छाया में जो हिरण पालकर बड़े हुए हैं उनकी चौकड़ियों की जो ध्वनियां हैं उनको तू अपने संगीत के माध्यम से अभिव्यक्त कर। अपने छाया तप और अपनी छाया और आतप, छाया प्लस आतप यानी धूप छा, छांव।
वृष्टि यानी वर्षा और पवन यानी हवा, सभी जानते हैं। इन सबको की जो ध्वनियाँ हैं, सुंदर स्वर लहरियाँ हैं, इन्हें तू अपने इस वीणा के माध्यम से अभिव्यक्त कर। कुल मिलाकर बात यह है कि तू अपने संपूर्ण स्वरूप को, जो कि आसानी से जाना जाने योग्य नहीं है, क्योंकि तू अगम्य है, तू अबोध है, इसलिए तुझे जाना नहीं जा सकता इन इंद्रियों के माध्यम से, तो हे किरीटी वृक्ष, तू स्वयं अपने स्वरूप को अभिव्यक्त कर। पल्लव कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। और क्या कर तू कि तेरे जो नए पत्ते हैं वो, और तेरे जो फूल खिलते हैं उनकी जो लय है, उनमें जो निहित संगीत है, जो तूने इतने सैकड़ों हजारों वर्ष तक अपने जीवन में संचित किया है, उन्हें इस वीणा के स्वर में छंदों से बांधकर अपनी प्रज्ञा को, यानी अपनी चेतना की बुद्धि, प्रज्ञा, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। जो कुछ भी तेरे अंदर ज्ञान है, जो तूने समेटा है, उसे तू वाणी दे, उसे तू शब्द दे। और वाणी किस रूप में देनी है? वीणा के स्वर के रूप में देनी है। इसलिए प्रियंवद कहता है, तू गा, तू गा, तू सन्निधि पा, कि हे किरीटी वृक्ष, तू गा, तू गा, तू अपनी निधि को प्राप्त कर, अपने अंदर जो कुछ भी संचित है उसे अनुभव कर, तू उसे प्राप्त कर और फिर तू उसे खो दे, यानी उसमें तू डूब जा। तू आ, तू हो, तू गा, तू गा। और पूरी तरह से डूबने की बात करता है प्रियंवद कि किरीटी वृक्ष, तू अपने अंदर संचित सभी ध्वनियों को, ज्ञान विज्ञान को, जो कुछ भी तूने इतने हजारों वर्षों में समेटा है, उसे पूरी तरह से, यानी अपने स्वरूप को पूरी तरह से अभिव्यक्त कर। समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था और इस तरह से समाधिस्थ हो गया प्रियंवद। और अचानक सभा में उपस्थित सभी लोगों ने देखा कि उस समाधि संगीतकार का हाथ स्वतः उठ गया, क्योंकि उसे नहीं पता है कि उसका हाथ उठ गया है, क्योंकि वो तो किरीटी वृक्ष में लय हो चुका है, उसे अपने अस्तित्व का बोध है ही नहीं। लोगों ने देखा कि समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियाँ और उसकी उंगलियों में कंपन हुआ, थिरकन हुई, अलस अंगड़ाई लेकर जाग उठी थी वीणा। और जैसे ही उसकी उंगलियों ने उस वीणा के तारों पर हल्का सा स्पर्श किया कि वीणा जाग उठी। वीणा जागने का मतलब क्या है कि स्वर निकलने लगा वीणा से। किलक उठे थे स्वर शिशु, स्वर रूपी जो शिशु रूपक अलंकार, वो मानो किलक उठे, यानी संपूर्ण परिवेश में गूंजने लगे। नीरव पद रखता जालिक मायावी सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। कवि कहते हैं कि ऐसा लग रहा था उस ध्वनि को, उन स्वर के शिशुओं को सुनकर कि जैसे कोई मायावी शक्ति हो, वो अपने सुनहरे हेमतार यानी सुनहरे तारों का जाल अब धीरे धीरे चुपचाप कदम रखता, चुपके चुपके यहाँ आ रहा हो और अपने सधे हुए करों से इस वीणा को बजाकर अपने सुनहरे तार, तारों को का जाल यहाँ पर बिछा रहा हो। अभिप्राय क्या है? अभिप्राय ये है कि संपूर्ण दरबार, संपूर्ण जो सभासद थे, वे वीणा के स्वर में डूब चुके थे, वीणा स्वर में डूब चुके थे। जैसे कोई भी व्यक्ति जादू करता है और हम सम्मोहित हो जाते हैं, वो जो दिखाना चाहता है वही हमें दिखता है। उसी तरह से ऐसा प्रतीत हुआ उस समय कवि लिखते हैं जैसे कोई मायावी व्यक्ति हो और वो धीरे-धीरे अपना माया जाल उस वीणा के स्वरों के माध्यम से फैला रहा हो और सभी उसके आनंद में डूब गए। अवतरित हुआ संगीत और आखिर वीणा से संगीत अवतरित हुआ। संगीत कैसा था? स्वयंभू, क्योंकि प्रियंवद ने नहीं उस संगीत को निकाला था, स्वयंभू स्वयं उत्पन्न हुआ था। जैसे ईश्वर को, ब्रह्म को स्वयंभू कहा जाता है, उसी तरह से स्वयं उत्पन्न हुआ संगीत था जिसमें सोता है अखंड। और ये संगीत कैसा था? जिसमें जो इस ब्रह्म, अखिल ब्रह्मांड की जो परम सत्ता है वो उसमें विद्यमान थी। ब्रह्मा का मौन, इस सृष्टि के रचयिता का मौन उसमें विद्यमान था, जिसकी प्रभा, जिसकी ज्योति कभी समाप्त नहीं होती, ज्योति कभी शेष नहीं होती, यानी समाप्त नहीं होती। डूब गए सब, और जितने भी सभा में उपस्थित जन थे, राजा और रानी सहित, सब एक साथ डूब गए, सब एक साथ, एक साथ उस आनंद की स्वर लहरी में सभी डूब गए। सब अलग अलग एकाकी पार तेरे, लेकिन हुआ क्या? डूबे सब एक साथ, यानी उसमें लय सब एक साथ हो गए उस संगीत की ध्वनि में, लेकिन सब अलग अलग अकेले अकेले किनारे उतरे, यानी सभी की अनुभूतियां अलग अलग थी, सभी की सत्य जो उन्हें अनुभूत हुए उस समय वे भिन्न भिन्न थे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय। राजा को लगा संगीत कह रहा है यश की जो देवी है, विजय की जो देवी है, वो यश की काया धारण करके वरमाला लिए उसके सामने आ गई है और मंगल गीत गा रही है। दुंदुभी दूर कहीं और युद्ध के नगाड़े बज रहे हैं दूर कहीं। राजमुकुट सहसा हल्का हो आया, हमने पढ़ा था, उसे राजमुकुट हल्का होने लगा, ल, महसूस होने लगा, यानी उसके जो द्वेष भाव थे वो सब समाप्त होने लगे, मानो हो फूल सिरिस का, ऐसा लगा। उत्प्रेक्षा अलंकार है यहाँ। ऐसा लगा राजमुकुट वास्तव में राजमुकुट न हो बल्कि कोई शिरीष का हल्का सा फूल हो। ईर्ष्या, महत्वाकांक्षा, द्वेष, चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झर गए। लुगड़े से पुराना गला कपड़ा।
जैसे पुराना कपड़ा जब बहुत गल जाता है तो धीरे धीरे उसके टुकड़े टुकड़े होकर वो बिखरने लगता है, उसी तरह से जितनी भी विकृतियां थी राजा के व्यक्तित्व में, ईर्ष्या, महत्वाकांक्षा, द्वेष रखना, चापलूसी, ये सब पुराने कपड़े की तरह धीरे धीरे झड़ गए, यानी उसका व्यक्तित्व पूरी तरह से निर्मल हो गया। निखर आया था जीवन कंचन, और सोन, सोने की तरह उसका जीवन बिल्कुल शुद्ध निखर गया, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। और इस प्रकार अहंकार उसका पूरी तरह से समाप्त हो गया। तो उसने संकल्प किया राजा ने कि धर्म के भाव से वो अपने जीवन को अब समाज के प्रति, अपनी प्रजा के प्रति समर्पित कर देगा। रानी ने क्या सुना? रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध। रानी को लगा जैसे बादलों के बीच से बिजली चमकती है, वैसे उसे अनुभव हुआ कि कोई कह रही है, कह रहा है कि तुम्हारे ये मणि मांगते, तुम्हारे ये मणि माणिक कंठहार पटवस्त्र, पटवस्त्र, पट मतलब रेशमी वस्त्र। रानी को लगा कोई कह रहा है कि तुमने ये जो मणि माणिक धारण कर रखे हैं, तुम्हारे गले में जो हार हैं, आभूषण हैं और जो रेशमी वस्त्र हैं तुम्हारे, मेखला किंकणी जो करधनी पहन रखी है तुमने, सब अंधकार के कण हैं, ये सब अज्ञानता के कण हैं। आलोक एक है इस संसार में, इस संपूर्ण जगत में केवल एक ही प्रकाश विद्यमान है और वो है परम शक्ति का प्रकाश, प्यार अनन्य। और वो परम शक्ति का प्रकाश क्या है? अनन्य प्यार, यानी एकनिष्ठ प्रेम। उसी की विद्युल्लता घेरती रहती है और वो जो एकनिष्ठ प्रेम का भाव है उसी की चमक सभी प्राणियों को अपने अंदर घेरे रखती है, समेटे रखती है। रसभार मेघ को, जिस तरह से रसभार यानी जल के भार, जल से भरा हुआ जो बादल है उसमें बिजली विद्यमान होती है, उसी तरह से प्रेम भाव से बिजली की तरह ये प्रेम भाव सारी विद्युत, प्रेम भाव की जो चमक है वो सारे प्राणियों में समान रूप से विद्यमान होती है। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है। जिस तरह से बिजली बादलों में चमकती है और फिर उसी में लय हो जाती है, उसी तरह से इस संसार का जो परम सत्य है उसी में सब, उसी से सब जन्म लेते हैं, उसी में सब अपने आप को प्रकाशित करते हैं और वापस उसी में लय हो जाते हैं। और वो परम सत्य क्या है? रानी के अनुसार प्रेम, एकनिष्ठ प्रेम ही वो परम सत्य है। आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी। रानी ने निश्चय किया कि वो अब एकनिष्ठ प्रेम की, समष्टि प्रेम की साधना करेगी, व्यक्तिगत प्रेम से ऊपर उठेगी और संपूर्ण सृष्टि को अपने प्रेम का उपहार प्रदान करेगी। सब डूबे। आखिर में सब डूबे और इस तरह से उस वीणा के स्वर में सभी डूब गए, सभी उसमें तैरे, सभी ने उस आनंद में अपने आप को, अपने बोध को, अपने अस्तित्व को भूला और अचानक सभी को चैतन्य हुआ, हो रहे वशमवद। और वे सब चैतन्य होकर कैसे हो रहे थे? वशम वद वद यानी जो ध्वनि निकल रही थी वीणा से, उस ध्वनि के वशीभूत हो गए। स्तब्ध एकदम अवाक थे। इयत्ता सबकी अलग अलग जागी और सबका जो अस, सबकी जो अस्मिता थी, जो अस्तित्व था, वो सबका अलग अलग रूपों में सबको अनुभव हुआ। संधीत हुई यानी सबने तलाश की, अपने अपने व्यक्तित्व के अनछुए पहलुओं को सबने अलग अलग रूप में तलाश किया, यानी सबने अपने अस्तित्व को अलग अलग रूप में अनुभव किया, उसे पहचाना। पा गई विलय और फिर वो अस्मिता जो उन्होंने अनुभव की वो फिर से उसी संगीत लहरी में डूब गई। वीणा फिर मूक हो गई और इसके बाद वीणा चुप हो गई। अब राजा प्रसन्न हुआ, उसने धन्य धन्य कहा, रानी ने सतलड़ा हार भेंट किया, सभासदों ने सबने पूरी जनसभा ने में आनंद की लहरें गूंजने लगी। प्रियंवद अंत में बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, क्योंकि अहंकार रहित हो चुका था, विकृतियों से मुक्त हो चुका था, शुद्ध निर्मल व्यक्तित्व का धनी हो चुका था प्रियंवद। उसने कहा, इस वीणा में से जो भी स्वर निकला है उसमें मेरा कोई योगदान नहीं था, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में, मैं तो स्वयं उस शून्य में यानी उस परम सत्य में स्वयं एकाकार हो गया था, डूब गया था। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया और मैंने इस वीणा के माध्यम से जो भी इस संसार में व्याप्त परम सत्य है, जो तथता है, जिसको तथता का प्रभाव जहां मानते हैं, वो पंक्तियां ये है प्रमुख रूप से। जो भी तथता है यानी जैसा है, जो कुछ भी है इस संसार में, जो संपूर्ण ब्रह्मांड को संचालित करता है, मैंने तो वीणा के माध्यम से स्वयं को उस तथता को, उस सत्य को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, और जो ध्वनि आपने वीणा की सुनी वो वास्तव में मेरे प्रयत्नों से उत्पन्न नहीं हुई थी। न वीणा का था और ना ही वो वीणा का स्वर था, वह तो सब कुछ की तथता थी। और वह वास्तव में जो परम सत्य विद्यमान है, जो कुछ भी इस संसार का संचालक है, जो शक्ति, वो उसका अपना रूप था, उसकी अभिव्यक्ति थी। वह महाशून्य, वह महामौन, जो शून्य है, जो मौन रहकर भी अपने आप को अभिव्यक्त करता है, अविभाज्य जिसे खंडित नहीं किया जा सकता, विभाजित नहीं किया जा सकता, अनाप्त जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता, यानी ऐसा लगे अनुभव में, अनुभूति में कि हमने उस परम सत्य को प्राप्त कर लिया, लेकिन प्राप्त होने के बाद भी जो अप्राप्य है, वो जो अद्रवित है, जो तरल नहीं है, जो अप्रमेय है, जिसे नापा नहीं जा सकता।
जो शब्दहीन होकर भी सब में गाता है। देखिए विरोधा, विरोधाभास है यहाँ कि वह शब्दहीन है क्योंकि मौन है, शून्य है, शब्दहीन है, लेकिन फिर भी सब में गाता है, यानी सबकी ध्वनियों में, सबकी स्वर लहरी में उसकी स्वर लहरी गूंजती है। हम समझते हैं कि ये स्वर हमारा है, लेकिन वास्तव में ये स्वर किसका है? ये स्वर है उस सत्ता का, उस परम सत्ता का, उस तथता का जो संपूर्ण ब्रह्मांड में विद्यमान है। अब ये हुई हमारी कविता असाध्य वीणा। अब इस पर आधारित कुछ एक महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बात करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, कवि अज्ञेय द्वारा रचित असाध्य वीणा किस काव्य संग्रह में संकलित है? यूजीसी NET 2020-21 में यह प्रश्न पूछा गया। बावरा अहेरी, इंद्रधनु रौंदे हुए, अरि ओ करुणा प्रभा में या आँगन के पार द्वार। तो हम पढ़ चुके हैं, डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आँगन के पार द्वार में संकलित है ये। उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित हुआ था ये कविता संग्रह और कविता भी 1961 में ही रची गई थी। तो आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, वीणा का नाम असाध्य वीणा क्यों पड़ा? आप ये सारे प्रश्न आपको खेल लगेंगे, ऐसा लगेगा कि कितने सरल सरल प्रश्न पूछे जा रहे हैं। राजा ने उसे असाध्य वीणा कहा था, वीणा को रोजाना साधा नहीं जा सकता था, वीणा को कोई हिला नहीं सकता था, वीणा को अब तक कोई बजा नहीं पाया था। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। वीणा को अब तक बहुत सारे कलावंत आए थे बजाने के लिए, लेकिन कोई बजा नहीं सका, इसीलिए उस वीणा का नाम क्या हो गया? असाध्य वीणा हो गया। तो आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, आ गए प्रियंवद केश कंबली पंक्ति में रेखांकित शब्द का अर्थ है संन्यासी, काले केशों वाला, केशों का कंबल ओढ़े हुए या बगल में कंबल दबाए हुए। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसकी बहुत विस्तार से चर्चा कर चुके हम, तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, वीणा कहां से आई थी? दक्षिण भारत के जंगलों से, उत्तराखंड के गिरी प्रांत से, हिमालय के वनों से या चीन से? तो उत्तराखंड के गिरी प्रांत से वीणा आई थी, ऐसा जिक्र कवि ने स्वयं कविता में किया है, तो आंसर होगा बी। मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत पंक्ति किसने कही? राजा ने वज्रकीर्ति से, राजा ने रानी से, राजा ने प्रियंवद से या राजा ने अपने मन में कहा? तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। प्रियंवद जब दरबार में पहुँचा तब निराश होकर राजा ने कहा कि मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, जो जाने माने संगीतज्ञ थे वे सब हार गए, लेकिन कोई भी इस वीणा से स्वर नहीं निकाल सका। तो राजा ने ये बात प्रियंवद से कही, तो उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न, राजन पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं, पंक्ति में प्रियंवद का कौन सा भाव अभिव्यक्त हुआ है? समर्पण, अहंकार रहित होना, उदारता या तुच्छता? तो अहंकार रहित होने का भाव यहां अभिव्यक्त हुआ है, तो आंसर होगा बी।
अगला प्रश्न, प्रियंवद वीणा पर झुककर क्या कर रहा था? सोच रहा था, स्वयं को शोध रहा था, वीणा बजाने का प्रयास कर रहा था या सो रहा था? तो स्वयं को शोधने का प्रयास कर रहा था, यानी अपने आप को विकार मुक्त कर रहा था, अहंकार अहंकार रहित कर रहा था। शोधने का अर्थ है अपने आप को तलाशना कि हम में क्या क्या बुराइयाँ हैं और उनसे रहित करने का भाव। आंसर होगा बी। कवि ने वीणा को जीवन भर की साधना क्यों कहा? प्रत्येक व्यक्ति उसके सहारे जीवन की साधना करता था, प्रत्येक व्यक्ति उसे बजाकर आनंदित होता था, अनेक साधकों ने मिलकर इसे बनाया था, वज्रकीर्ति ने इसका निर्माण करने में अपना पूरा जीवन लगा दिया। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। जीवन की साधना इसीलिए कहा है कवि ने क्योंकि वज्रकीर्ति ने, साधक ने अपना पूरा का पूरा जीवन इस वीणा को बनाने में लगा दिया था। तो आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। पंक्ति में रेखांकित शब्द का अर्थ है कछुए के समान बैठकर तपस्या करना, कछुए जैसा कठोर होना, लंगोटी पहनकर तपस्या करना या कठोर तपस्या करना। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। कृच्छ तप का मतलब है, तप का मतलब तपस्या और कृच्छ मतलब कठोर, यानी कठोर तपस्या करना। आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल के झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा, रूपक, उपमा या मानवीकरण? तो उत्प्रेक्षा अलंकार है। यहाँ मानो वाचक शब्द आया है, हर सिंगार का फूल बन गई। कौन बन गई? ओस की बूंद की जो ढरकन है वो ढलते ढरते ढरते क्या बन गई? हर सिंगार का फूल बन गई। ऐसी कल्पना करते हैं कवि। तो आंसर होगा हमारा ए। अगला प्रश्न, असाध्य वीणा कविता में कवि ने किसकी कर्री चपत की बात की है? तेज वर्षा की बूंदों की, बर्फ की, ओलों की या तूफानी हवा की? तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। ओलों की कर्री चपत की बात यहाँ पर कवि ने की है। तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? मानवीकरण, रूपकातिशयोक्ति, उत्प्रेक्षा या उपमा? तो देखिए हिम तुषार यानी जो बर्फ गिरती है, वो कवि कल्पना करते हैं कि वो बर्फ जब पृथ्वी पर गिरती है तो वो रुई के फाहों के समान लगती है और ऐसा लगता है कि धरती के जितने भी घाव हैं उनको हिम तुषार के जो फाहे हैं वो सहला रहे हैं। सहलाने की जो क्रिया है वो मानवीकरण यानी मानवीकरण अलंकार है, मानवीय क्रिया का आरोप है। पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको मुझसे सोख, पंक्ति के माध्यम से कवि किस ओर संकेत कर रहे हैं? वज्र कीर्ति के तप की ओर, प्रियंवद के एकाकार होने की ओर, सभा के डूबने की ओर या रानी की अनुभूति की ओर? तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। यहाँ प्रियंवद के एकाकार होने की ओर संकेत किया जा रहा है। आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, असाध्य वीणा कविता में ओ शरण्य कहकर किसे संबोधित किया गया है? प्रियंवद को, किरीटी तरु को, वज्रकीर्ति को या राजा को? तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। प्रियंवद उसे किरीटी तरु को जब एकाकार होने की प्रक्रिया में है तब वो उसे ओ शरण्य कहकर के संबोधित करता है। तो आंसर हुआ बी। अगला प्रश्न, किलक उठे थे स्वर शिशु पंक्ति से कवि का क्या अभिप्राय है? वीणा से स्वर निकलने लगे, शिशु की किलकारियां गूंजने लगी, पक्षी चहचहाने लगे या उपर्युक्त सभी। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। किलक उठे थे स्वर शिशु का अर्थ है वीणा से स्वर निकलने लगे, तो आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, वीणा के संगीत के विषय में कवि ने क्या कहा है? वह स्वयंभू है जिसमें अखंड सोता है, वह ब्रह्मा का मौन है, वह अशेष प्रभामय है, उपर्युक्त सभी। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। ये सभी बातें कवि ने वीणा के संगीत के विषय में कही हैं, तो आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, सभी पुराने लुगड़े से झड़ गए पंक्ति में कवि का क्या आशय है? सभी दुर्भावनाएं समाप्त हो गई, सबके पुराने वस्त्र गलकर झड़ गए, वृक्षों से पीले पत्ते झड़ गए या इनमें से कोई नहीं। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। लुगड़े से झड़ गए पुराने वस्त्र जैसे झड़ते हैं, ऐसे ही राजा की जो सभी दुर्भावनाएं थी वो समाप्त हो गई। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, वीणा का स्वर सुनकर रानी को क्या अनुभूति हुई? उसके सभी आभूषण निरर्थक हैं, संसार में केवल एक प्रेम का ही प्रकाश है, रानी उसी प्रेम को साधेगी, उपर्युक्त सभी। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। उपर्युक्त सभी अनुभूतियां रानी को हुई, तो आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, धन्य है स्वरजित धन्य धन्य किसने कहा? जनता ने, रानी ने, राजा ने या सन्यासियों ने? दोस्तों ये पंक्ति कविता में उस समय आती है जब रानी सतलड़ा हार प्रियंवद को भेंट देती है, उसी के बाद ये पंक्ति है, तो ये पंक्ति रानी ने कही, तो आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, असाध्य वीणा नामक कविता में बौद्ध धर्म के किस सिद्धांत की भावपूर्ण अनुभूति है? तथता सिद्धांत, अष्टांगिक मार्ग, अनीश्वरवाद या अनात्मवाद? तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं, आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, किरीटी तरु के स्वरूप के विषय में कौन सा कथन असत्य है? किरीटी तरु की शाखाएं हाथी की सूंड के समान थी तथा वह हिम वर्षा से प्राणियों की रक्षा करता था, बिल्कुल सही है। उसकी कोटर में भालू बसते थे, सिंह उसकी छाल से अपने कंधे खुजलाते थे, ये भी सही है। वासुकी नाग पाताल में उसकी शीतल सुगंधयुक्त जड़ों पर फन टिकाकर सोता था, ये भी सही है। उसके पत्ते कभी नहीं झड़ते थे, ये कथन गलत है, तो आंसर होगा डी।
अगला प्रश्न, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। पंक्ति में प्रियंवद के व्यक्तित्व का कौन सा पक्ष उजागर हो रहा है? अहंकार रहित होना, समर्पित होना, परम सत्य के साथ एकाकार होना, उपर्युक्त सभी। तो देखिए, श्रेय नहीं कुछ मेरा, अहंकार रहित हो रहा है, डूब गया था यानी समर्पित हो रहा है, परम सत्य के साथ एकाकार हो रहा है, तो उपर्युक्त सभी इसका उत्तर होगा, आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, रसविद तू गा तू गा पंक्ति में रसविद शब्द आया है। आरपीएससी टीचर ग्रेड सेकंड 2010 में प्रश्न आया, वीणा के लिए, किरीटी तरु के लिए, प्रियंवद के लिए, वज्र कीर्ति के लिए। तो ये रसविद जो शब्द है वो किरीटी तरु के लिए आया है, तो आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका पंक्ति में उपमेय है। आरपीएससी टीचर ग्रेड सेकंड 2011 में प्रश्न पूछा गया, पंख, सायक, हंस बलाका या पंख और सायक। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। हंस बलाका का अर्थ है हंस जो पक्षी होते हैं वो जब आकाश में उड़ते हैं तो वो एक सीधी रेखा की तरह से प्रतीत होते हैं, तो ऐसा लगता है कि पंख युक्त सायक सी, कि पंख से युक्त बाण, सायक मतलब होता है बाण, पंखों से युक्त बाण के समान हंसों की पंक्तियाँ आकाश में उड़ रही हैं। तो किसकी उपमा दी गई है? उपमेय है हंस बलाका और उपमान है पंख युक्त सायक। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अज्ञेय की कविता असाध्य वीणा में निम्नांकित में से कौन सी विशेषता नहीं है? आरपीएससी टीचर ग्रेड 2011 में यह प्रश्न पूछा गया। बौद्धिकता के आग्रह की प्रबलता, अहम का विलयन, सृजन प्रक्रिया के रहस्य की अभिव्यक्ति या नाटकीयता। तो दोस्तों जहाँ भी संवाद होते हैं काव्य में वहाँ नाटकीयता स्वतः आ जाती है, तो नाटकीयता यहाँ है। सृजन प्रक्रिया का रहस्य यहाँ बताया गया है कि समर्पित होकर, शुद्ध भाव से, अहंकार रहित होकर ही हम सृजन कर सकते हैं। तो ये भी अहंकार के विलय की बात भी यहाँ की गई है। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। बौद्धिकता के प्रति प्रबल आग्रह इस कविता में दिखाई नहीं देता, तो आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, असाध्य वीणा का संगीत सुनते ही राजा को क्या अनुभव हुआ? आरपीएससी टीचर ग्रेड सेकंड 2011 में पूछा गया। उन्हें अपनी महानता का बोध हुआ, उन्हें चारों ओर अपने प्रशंसा गीत सुनाई दिए, उन्हें अपनी नश्वरता का बोध हुआ, उनका अहंकार नष्ट हो गया। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, उनका अहंकार नष्ट हो गया, तो आंसर होगा डी। तू गा मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा, स्मृति का श्रुति का पंक्ति में कौन किससे गाने के लिए कह रहा है? रानी राजा से, वज्रकीर्ति किरीटी वृक्ष से, राजा रानी से, प्रियंवद किरीटी वृक्ष से। तो प्रियंवद यहाँ कह रहा है किरीटी वृक्ष से, तो आंसर होगा डी।
अगला प्रश्न, ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महत छाय, यह किसने किससे कहा? वज्रकीर्ति ने प्रियंवद से, प्रियंवद ने किरीटी वृक्ष से, वज्रकीर्ति ने किरीटी वृक्ष से या रानी ने किरीटी वृक्ष से? तो प्रियंवद ने ये किरीटी वृक्ष से कहा, आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, उसमें कान, उसके कानों में, उसके है ये दोस्त, उसके कानों में हिमशिखर रहस्य कहा करते थे, उसके कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। इस पंक्ति की चर्चा हम कर चुके हैं। उसमें कहा है वो किरीटी वृक्ष के स्वरूप का चित्रण किया जा रहा है कि उसके कानों में, यानी वे उसकी जो शाखाएं थी, किरीटी वृक्ष इतना ऊंचा था कि हिम शिखर, बर्फीली जो पहाड़ियां थी हिमालय की, उसकी बराबर उसकी ऊंचाई थी। तो ऐसा लगता था देखने पर मानो बर्फीले जो शिखर हैं वो उसके कानों में कोई गुपचुप रहस्यपूर्ण बात कर रहे हों। उसके कंधों पर, और जब बादल आकाश में छाते थे तो ऐसा लगता था मानो वो किरीटी वृक्ष के कंधों यानी उसकी शाखाओं पर विश्राम कर रहे हों। उसकी करी शुंडों सी डालें, और उसकी हाथी की करी यानी हाथी, हाथी की सूंड के समान सुदृढ़ मजबूत जो डालियां थी, जो शाखाएं थी, वो हिम वर्षा से सारे जो जंगली जानवर थे, वन में रहने वाले जो यूथ थे, जो समूह था जानवरों का, उन सबकी सुरक्षा, परित्राण उन सबकी सुरक्षा करती थी। इन पंक्तियों में किरीटी तरु के किस गुण का संकेत नहीं है? ऊंचाई, सुदृढ़ता, कोमलता और शरणदाता। तो देखिए शरणदाता है, सुदृढ़ता है, ऊंचाई है, कोमलता यहां पर नहीं है, तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, असाध्य वीणा से अवतरित संगीत की अभिव्यक्ति थी सबके लिए समान, किसी के लिए भी नहीं, केवल राजा के लिए या सबके लिए अलग-अलग। तो हम पढ़ चुके, सबके लिए अलग-अलग अभिव्यक्ति थी, संगीत एक था लेकिन सभी की अनुभूतियां अलग-अलग थी। आंसर होगा डी। असाध्य वीणा कविता का काव्य रूप है। यूपी टीजीटी 2010 में प्रश्न पूछा गया, खंड काव्य, प्रबंध काव्य, महाकाव्य या प्रलंब काव्य, लंबी कविता। तो ये एक लंबी कविता है और लंबी कविता को प्रलंब काव्य भी कुछ विद्वानों ने कहा है। तो ये दोनों ही ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, तो आंसर होगा डी। प्रियंवद निम्नलिखित में से किस कविता से संबंधित पात्र है? यूजीसी NET 2017 में पूछा गया, बहुत आसान है, प्रलय की छाया, असाध्य वीणा, ब्रह्म राक्षस या कामायनी। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र, जिसमें हमने अज्ञेय की एक बहुत ही प्रसिद्ध और अद्भुत कविता असाध्य वीणा पर बात की। उम्मीद करती हूँ कि ये कविता आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, इसके कथ्य को आप बिल्कुल हृदयंगम कर चुके होंगे और इस अब ये कविता आपके लिए समस्या नहीं रहेगी। तो अगले सत्र के इंतजार में रहिए, तब तक के लिए नमस्कार।